So hello everyone, welcome back to another video. आप सबको पता ही होगा मैं आज यहाँ पे क्यों हूँ। मैं आज आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में इन शॉर्ट कि कट ऑफ क्या रहा है round one Maharashtra state counselling का। हाँ, आपने सही सुना, Maharashtra State Counselling का जो राउंड वन का रिजल्ट है वो आ चुका है। स्टेट काउंसलिंग की यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। सो आज के वीडियो में हम बात करने वाले होंगे कि ओपन कैटेगरी का, ओबीसी कैटेगरी का, एससी कैटेगरी, एसटी कैटेगरी, सारे कैटेगरीज का जो लास्ट अलॉटेड कॉलेज है वो भी मैं रजिस्टर्ड एसएमएल बात करूँगा यहाँ पर, क्योंकि ऐसा ना दो कॉलम्स आए हैं पीडीएफ में, एक होता है रजिस्टर्ड ऐसा रजिस्टर्ड सीरियल नंबर और एक होता है सीरियल नंबर। ऐसा दोनों में डिफरेंस क्यों आता है? Because बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि उन्होंने एसएमएल के टाइम पे मतलब रजिस्ट्रेशन किया होता है, बट वो स्टेट की सीट बेसिकली नहीं उठाते, वो ऑल इंडिया की तरफ चले जाते हैं। तो बहुत सारे बच्चे क्या होता है ना, बीच बीच में वो सीट छोड़ के ऑल इंडिया की तरफ चले गए, उन्होंने ना ही चॉइस फिल किया और ना ही उनको इंक्लूड किया गया स्टेट काउंसलिंग में। तो उसमें भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है कि रजिस्टर्ड एसआर नंबर क्या है, ये एसआर नंबर क्या है, ठीक है। तो मैं इस वीडियो में कट ऑफ जो है वो रजिस्टर्ड एसआर नंबर के बेसिस पे बात कर रहा हूँ, जो कि है एसएमएल, जो आपको फर्स्ट टाइम आई थी, जो प्रोविजनल स्टेट मेरिट लिस्ट थी, राइट, वो है आपका रजिस्टर्ड एस एम एल, ठीक है। सो आज की वीडियो में इसके बारे में बात कर रहे होंगे। नेक्स्ट वीडियो जो होगी मेरी, उसमें मैं डिस्कस करने वाला हूँगा कि जो सारे स्टेट कॉलेजेस है गवर्नमेंट एमबीबीएस के, उनका क्या कट ऑफ रहा है इंडिविजुअली, वो भी कैटेगरी वाइज, ठीक है। सुबह सुबह वीडियो आएगी तो वो भी जरूर देखना। सबसे पहले बात करते हैं जनरल कैटेगरी का। तो जनरल कैटेगरी का रजिस्टर्ड एसएमएल नंबर गया है 2835 के जितना, ठीक है। Next is OBC category. OBC category का गया है 3015, ठीक है। तो मैंने जितने एक्सपेक्टेड, मैंने एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ का वीडियो बनाया था, आप चाहिए तो वहां पे जाके चेक कर सकते हो। तो हमारा जो एक्सपेक्टेशन था, जो हमने प्रेडिक्शन करी थी, वो एकदम सही आई है। कट ऑफ जो है वो गिरा है एंड हमारी एक्सपेक्टेशन से भी थोड़ा सा और कम गिरा हुआ है। तो इतनी एक्यूरेट प्रेडिक्शन गई है अपनी, तो यार एक लाइक तो बनता है और SUBSCRIBE का बटन भी जरूर हिट कर देना। अब बात करते हैं ईडब्ल्यूएस के कट ऑफ की। तो ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ गया है 2954 रजिस्टर्ड एसएमएल, ठीक है, ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ। यहां पर मैं जो कट ऑफ बता रहा हूं राउंड वन का, वो है कि लास्ट अलॉटेड कॉलेज उस पर्टिकुलर कैटेगरी के लिए कौन सा गया है, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है एससी कैटेगरी का। तो एससी कैटेगरी का गया है 8303, एक्सपेक्टेड से और ज़्यादा कम गया है एससी कैटेगरी का, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है एसटी कैटेगरी का। तो एसटी कैटेगरी का गया है 17,224 रजिस्टर्ड एसएमएल। जिनको भी कॉलेज मिला है उनको सबको कॉन्ग्रेचुलेशन। जिनको कॉलेज नहीं भी मिला है या फिर जो बॉर्डर लाइन पे, उन्हें मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, अगले राउंड में आपको डेफिनेटली कॉलेज जो है वो मिल जाएगा, ठीक है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इसमें बहुत लोगों का मुझे ये भी डाउट आ रहा है कि हमारी कैटेगरी थी ओबीसी, हमारी कैटेगरी ईडब्ल्यूएस थी, हमारी कैटेगरी कुछ अलग थी और हमें जो कोटा अलॉट किया गया वह है ओपन कैटेगरी का कोटा। तो मैक्सिमम केसेस में क्या है ना, अगर आपके मार्क्स 600 के ऊपर है, आपके मार्क्स अगर अच्छे हैं ना, तो आपको ओपन कैटेगरी की सीट जो है वो अलाउ कर दी जाती है, आपको वो अलॉट कर दी जाती है। तो ऐसा नहीं कि आपसे फीस का बेनिफिट ले लिया जाएगा या फिर आपको जो है वो नीचे वाली सीट दे दी गई है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपके मेरिट पे जो आपको सीट मिलना चाहिए था आपको वही मिला है, ठीक है। इसके बाद अगर आपको कॉलेज अलॉट हुआ है तो इसके बाद की जो प्रोसीजर है वो मैंने पिछले वीडियो में एक्सप्लेन कर रखी है, वो आप जाके देखिए, पूरी वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। और कल सुबह एक वीडियो आने वाली होगी जिसमें मैं पूरा डिटेल में आपको कट ऑफ बताऊंगा सारी कैटेगरीज के लिए, एनटी कैटेगरी, वीजे कैटेगरी, सारी कैटेगरीज के लिए, हर एक कॉलेज के लिए बता बनाने वाला हूँ मैं आपके लिए, ठीक है। सो, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो सो दैट उन्हें भी पता चले कि एग्जैक्टली क्या कट ऑफ गया है। और बेल नोटिफिकेशन आइकन हिट करना ना भूलेगा, नहीं तो कल के वीडियो के बारे में आपको कैसे पता चलेगा, राइट। सो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, टिल then bye bye.